नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज के वीडियो kumbh rashi वाले जातकों के लिए बहुत खास और बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के दिन का क्या रहने वाले आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहेंगे आपका भाग्यशाली अंक और आज का दिनचर्या कैसे रहने वाले हैं और आज के दिन आपको कैसे कार्य करना है और आज के दिन आपको किन किन चीज़ों से लाभ मिलने वाले हैं और किन किन चीज़ों से आपको सावधानी बरतनी होंगी, इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी मिलने वाले हैं। वीडियो को पूरे अंत तक देखें और वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। उन भावनाओं को पहचानें जो आपको प्रेरित करती हैं। डर, शंका और लालच जैसी नकारात्मक भावनाओं को छोड़ें, क्योंकि यह विचार उन चीज़ों के आकर्षित करते हैं जो आप नहीं चाहते हैं। चंद्र की स्थिति की वजह से आज आपका धन वगैरह से चीज़ों पर खर्च भी हो सकते हैं। अगर आपको धन संयम और करके रखना है तो अपने जीवन साथी का माता-पिता के इस बारे में बात करें। पारिवारिक में किसी सदस्य की शराब सेहत में की वजह से घूमने और कार्यक्रम भी टल सकते हैं। प्रेम सीमा और होता है तो सभी सीमाओं पर पड़े। आपने और यह बातें पहले भी सुनी होंगी, लेकिन आज वह दिन है जब आप अगर चाहे तो यह खुद महसूस कर सकते हैं। कामकाज के मोर्चों पर अपनी कड़ी मेहनत जरूर रंग लाएंगे। जीवन में और पेचीदगियों के लिए समझाने के लिए आज घर के किसी भी वरिष्ठ शख्स भी और साथ में आप वक्त गुजार सकते हैं। आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा नहीं होंगे रहने होंगे, क्योंकि कई मामलों में आपसी असहमत रह सकते हैं और इससे आपके रिश्ते भी कमजोर होने वाले हैं। और आज गमलों के काले सफेद मार्बल में दाने रखने से पारिवारिक खुशियां भी दिन रहने वाले हैं। और आज के दिन kumbh rashi वाले जातकों के लिए आप अपने व्यापारिक और व्यवहारिक दृष्टिकोण द्वारा कोई भी निर्णय लेने से सक्षम रहेंगे। आज पारिवारिक के साथ में आराम और मनोरंजन में खुशनुमा समय व्यतीत होंगे। घर में रखरखाव संबंधी गतिविधियां की योजना भी बनेगी। पड़ोसियों के साथ में किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकते हैं।
अफवाहों पर ध्यान ना दें और दूसरों की बातों में ना कर अपने निर्णय की प्राथमिक दें। कभी-कभी ज़्यादा सोचने विचारों में उपलब्धियां भी हाथ से निकल सकती हैं। व्यावसायिक मामलों में कुछ रुकावटें आने के बाद ही काम बनेंगे। कार्यस्थल पर निगरानी रखना भी जरूरी होंगे। लापरवाही नुकसानदायक भी रह सकते हैं। नौकरी पैसा लोगों को अपना कोई लक्ष्य पूरा होने से तनाव भी दूर होंगे। पारिवारिक वातावरण भी खुशनुमा बना रहेंगे। किसी भी नजदीकी मित्र का वार्तालाप द्वारा पुरानी यादें ताजा होंगी और मन प्रफुल्लित रहने वाले। एसिडिटी की गैस की वजह से छाती में जलन और दर्द की शिकायत भी रह सकते हैं। हल्का और सुचाव खान पान लेने के भी जरूरत होंगे। और आज का आपका भाग्यशाली रंग रहने वाले हैं गुलाबी। और आज का आपका भाग्यशाली अंक रहने वाले हैं आठ। आप मेहनत करेंगे, लेकिन मेहनत योग्य दिशा में ना होने के कारण आपकी अपेक्षाएं के अनुसार प्रगति प्राप्त नहीं होगी और अपने द्वारा हुई गलतियों को एहसास आपको काफी वक्त बाद होंगे। आपके द्वारा हो रही गलतियों को दोबारा से ना दोहराएं। आपके कार्य क्षेत्र में कंपटीशन बढ़ने की वजह से आपके अंदर में बेचैनी भी बढ़ सकती है। परिवार के लोगों को आपके रिलेशनशिप से संबंधित जानकारी मिलने के कारण शुरुआत में वाद विवाद भी उत्पन्न होने होंगे, लेकिन उनके सहमति भी प्राप्ति होंगी। शारीरिक और थकान को दूर करने के लिए भी आहार में बदलाव लाना आवश्यकता होगी। और आज प्रसन्न मन में दिन के आरंभ कीजिए। अनुकूलता आपकी प्रतीक्षा भी कर रही। पारिवारिक वातावरण भी खुशनुमा रह सकते हैं। महिलाएं वर्ग विशेष सहयोग भी मिल सकते हैं। मेहर बाबा को सरसों के तेल में घुलाकर सिंदूर का व मालिपना साहित्य वर्ग भेंट चढ़ाएंगे तो सारी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और सारे काम बनते हुए चले जाएंगे। और आज के दिन पब्लिक सेक्टर के लिए काम करने वालों के लिए उन्नति का अवसर मिल सकते हैं। आज पूरे दिन चेहरे पर तनाव दिखने से पूरी तरह से बचने होंगे। यदि आपके लिए सेवा, सेवा में है तो चाल को गति अधिक रखें और बैल और सांड को गुड़ की रोटी देने से उनकी सारी चिंताएं भी दूर होने वाली हैं और उन्नति का अवसर भी बहुत अच्छी से चले जाते होंगे। और आज के दिन आपके लिए भी आय का नया स्रोत भी बनने का पुराना स्रोत तो मजबूत होने से दिल खुश हो सकते हैं। मौज मस्ती का अवसर भी मिल सकते हैं। महिलाएं बॉस के लिए ऑफिस में अधिक अनुकूलता भी रह सकती है। गणेश भगवान को देसी घी का दीपक कर मोटी बूंदी का लड्डू का भोग लगाने से सारी समस्या दूर होती है, सारी इच्छाएं पूर्ण होंगी और सारे लाभ मिलते हुए चले जाएंगे। और आज के दिन यदि किसी के साथ में साझेदारी करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, मगर पहले उस व्यक्ति के साथ में अपनी अनुकूलता जांच अवश्य करवा लें।
अपने अंतरंग परिचय का रिश्ते में बदलना चाहते हैं तो पर्याप्त तसल्ली करने के बाद ही ऐसा करें और गुरु गुरुतुल्य व्यक्ति के धनराशि में भेंट करें तो आपके दिन स्वास्थ्य अच्छी रहने वाले हैं और आज प्रतिष्ठा प्रभावित भी हो सकते हैं। आज के दिन प्रतिकूलता सदा नहीं रहने वाली है। यात्रा विफल भी रह सकती है। किसी काम को उलझा भी दुखी भी कर सकते हैं। शनि देव के काले सूती कपड़ा में काला धागा चढ़ाएं तो शनि देव उनके सारे दुख हर लेंगे और सारी इच्छाएं पूर्ण करते चली जाएंगी। अचानक ही खुशी का अवसर भी मिल सकते हैं। किसी भी खास पुराने मित्र से भेंट भी हो सकते हैं, उनका संदेश भी मिल सकते हैं। पुराना अटका या लटका धन भी मिल सकते हैं। किसी भोज या पार्टी में शामिल होना पड़ सकते हैं। लंगन में धनराशि भेंट करने से जो भी धन अटका हुआ है उसे वापस मिलने के भी संभावनाएं होने वाली हैं और जो भी आपके साथ कुछ चिंताएं हैं उसे दूर होते चले जाएंगे। और आज के दिन भागा दौड़ी की तुलनात्मक रूप में सफलता में प्रतिशत कम रह सकते हैं। व्यापार में धीमापन महसूस हो सकते हैं। यदि साझेदारी में काम कर रहे हैं तो धीरज ना खोने दें। सूर्य मंत्र का जाप करें तो इनसे सारे मनोकामनाएं पूर्ण होंगी और सारी इच्छाएं पूर्ण होती चली जाएंगी और सारे लाभ मिलते हुए चले जाएंगे और शारीरिक स्वास्थ्य अच्छी रहने वाले हैं। ना सावन सूखा ना भादव भरा हरा बा वाली बात पर लागू हो सकती है। जो जैसा चल रहा है वैसे चलाएं। उठा पटक से बचने की भी जरूरत होंगी। विशेष कार्य को आज ना करें। पारिवारिक सदस्यों के स्वास्थ्य की ओर से विशेष ध्यान रखने की भी जरूरत होगी। हनुमान जी को और चमेली के तेल का दीपक कर हनुमान चालीसा का पाठ करने से हनुमान जी उनकी सारी समस्या दूर करते हैं, सारी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं और सारी इच्छाएं पूर्ण होती चली जाती हैं। यह प्रधान जॉब करने वालों के लिए लाभ मिल सकते हैं। आज काले कपड़ों का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। किसी भी काम के बारे में आंतरिक निर्णय आज ना करें।